सभी आंगनबाडी से विकास सहय का मिनी बहनों का अपने आल इंडिया आंगनबाडी न्यूस चैनल की आज सुबे साथ बजे की सच्छी खबरों में स्वागत है भायो बहनों आपको बता दें कि कल कोट ने सुनवाई के दोरान क्या क्या कहा है आज आपको वो बताएंगे आंगनबाडी बहनों के जीत के चांस हैं वो काफी अब नजर आ रहे हैं तो आज एक ये आंगनबाडी बहनों अच्छी खबर आपके लिए हो सकती है प्लीज वीडियो को लाइक कर देना सेयर कर देना और चैनल को अगर सब्सक्राइब करके आपने न रखा हो तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेना बहुत सी बहने हैं वीडियो देखती हैं पर उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लो और जुड़ जाओ तो बहनों आपको बता दे कि हाई कोर्ट की जो खंड पीट है लखनवू वहाँ पर फैसला कल क्या सुनाया गया मनीशा कनोजिया जो बहन है उन्हीं की यह जो याचका थी उसी पर सुनवाई के दौरान की बाते हैं कल 28 तारीक का यह मैं मामला आपको देक पा रहे हैं तो ऐसे में भाईो बैनों आपको बता दे कि यह यहाँ पर रिड़ संख्या 54-29 है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं और साथी साथ जो इस बारे में क्या-क्या बाते निकलके आती हैं वो मैं आपको बताता हूं इस जानकारी को भानुमति बहन है और य जिनों ने एक ये मैसेज आलंडिया को कल भेजा कि माननीय उच्च नियाले में उत्तर प्रदेश की सभी आंगनबाडी बहनों के ग्रेजुटी के सम्मंद में योजित याचिका की आज सुनवाई में राज सरकार के वकील ने प्रती उत्तर दाखिल करने के लिए और समय की मा अभिलासाब पांडे जी उन्होंने कहा है कि राज सरकार पूर्व में भी कई बार समय मांग चुकी है जिस पर नयाधीस ने सरकारी वकील को अंतिम अवसर देते हुए अगली तारीक 6 सितंबर को जो है दी गई है तो आपने देखा कि राज सरकार हमेशा से एक ही काम कर रह एक याचका तो वो डाली गई थी जिसमें अपने सुनिल कुमार पाल भाई और सभी लोग बहनों के सपोर्ट से जो याचका पड़ी थी वो आपके मांदे वरधी समझ लो या इस तरह के कई मुद्दे थे उनको लेकर के पड़ी थी उस मामले में भी सरकार को चार महीने का समय दिया गया था और फिर भी सरकार के जो वकील हैं उन्होंने चार महीने में अपना प्रती उत्तर दाखिल नहीं किया कोई जवाब कोर्ट को नहीं दिया तो ये कोर्ट अब वो एक अलग केस था ऐसे ही ये जो मनीशा पांडे बहन ने ग्रेजुटी के सम्मंद में याच अब समय मिलने के बाद भी आप देख रहे हैं कि किस तरीके से जो है राजसरकार केवल समय पर समय मांगती है और उसके आगे कुछ नहीं करती यानि चीजों को लंबा बस खीच रही है तो इसी पर जो मनीशा करोजिया बहन की जो वकील रही अभिलासा पांडे जी उन्हों ने साप साप कह दिया कोट में कि जो है पहले भी सरकार को या राजसरकार के वकील को समय कई बार दिया जा चुका है तो इसलिए फिर नया धीस महोदय ने क्या किया नया धीस महोदय ने सरकारी वकील को ये लाश्ट अवसर दिया है आखरी अवसर दिया है अंतिम अवसर कह तो ऐसे में बोल दिया साप साप कि 6 सितंबर अभी आ जाएगा 6 सितंबर को अगली तारीक मिल गई है अगर सरकारी वकील महोदे कुछ पेस नहीं करते तो सायद उनको अब उसके आगे तारीक पर तारीक ना मिल पाएं और कोर्ट अपना फैसला यानि जो लास्ट डिसीजन है वो 6 सितंबर को सुना सकता है तो अब ऐसे में ये एक अच्छी बात है इससे क्या होगा कि राज सरकार के वकील को कम से कम समय जो दिया गया उस समय में उन्होंने कुछ नहीं किया इसके पहले जो वह वाली आजका पर 4 महीने का समय बीत गया अब तो 4 से भी जादा हो गया म पिलकुल ही उदासीन बने रहते हैं जिसके चलते आपने देखा है कि बहनों का टाइम जा रहा न्याले से न्याय मिलने में भी देरी हो रही अब बहन ने लेखा पटेल भाई सुप्रीम कोड जो 62 से बढ़ा कर 65 साल पर रिटारिमेंट करने का आदेश दिया है क्या यह हम म पढ़ा कर उसको पैसेड कर दिया ऐसा कोई हाल फिलाल में मेरे पास नहीं आया ऐसे फेस्बुक जो यूटूब पर कई जगए पोस्टे तो आ रही है लेकिन ऐसा कोई सीन मेरे पास नहीं आया जब तक नहीं आता तब तक मैं कुछ नहीं कह सकता इधर फिलाल जो आप जान दे थोड़ा और जीत तो बहनों की होगी अभी नहीं तो टाइम भले ही लग जाए लेकिन होगी अब गरिजटी मामले में भी 6 सितंबर को अब उमीद रखिये कि फाइनल डिसीजन कोट दे देगा अगर सरकारी वकील अपना जवाब पेस नहीं करते वहीं कोट टाप क पन टेम भी किया जाएगा उस वाली अचका पर जो हम लोगों ने बहनों ने समने सपोर्ट करके आगे की लड़ाई लड़ी थी उसमें भी 4 महीने का समय बीट गया और सरकारी वकील ने कुछ नहीं किया तो अब उसमें भी आगे जो भी होगा फिर देखो कोर्ट सायद एक लाश्ट चांस उस वाली अचका में भी इस राज़सरकार के वकील को दे सकता है और अगर वो नहीं करते तो फिर क्या होगा फिर ऐसे मामले में جो है सुनवाई हो सकती है डारेक डिसीजन आ सकता है ऐसे आसार है आप लोगों का इस बारे में अगर कुछ कहना हो तो कमेंट बॉक्स में अपनी अपनी प्रतक्रियाओं को जरूर चोड़ना और आलेंडिया को जो है सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत मुलना जुड़े रहेंगे तो जानकारियां आपके फोल में आती रहेंगी कामनी बहन कानपुर देहाद से इन्होंने जिला दिकारी जो कानपुर देहाद के हैं नेहा जैन जी उनका दरसल एक लेटर आलेंडिया को भेजाए 25 अगस्त को नेहा जैन जिला दिकारी है उन्होंने जारी किया है जिला बेसिस इच्चा दिकारी को और जिला कारकरम दिकारी को और इस लेटर में साफ आप देख सकतें लिखा गया है कि अदोहस्ताचरी के द्वारा जन्पद के आंगनबारी केंद्रों पर निलिच्चण किये जाने पर जानकारी प्राप्त हुई है कि आंगनबारी कारकरती को निपुड भारत और बालवाटिका से सम्मंदित बच्चों के पढ़ने लिखने और संख्या ग्यान में ग्रेड इस्तर की अपेच्छित जानकारी नहीं है जबकि प्रतेक प्रात्मिक विद्याले में निपुड भारत और बालवाटिका एवं आगनबारी केंद्र हेतु नोडल अध्यापक कारेरत हैं अताह नर्देश किया जाता है क प्रतेक विद्याले में निपुड भारत और बालवाटिका इनके अंतरगत कारेरत नोडल अध्यापक के द्वारा प्रतेक मंगलवार को समस्त आगनबारी केंद्र पर पोशल ट्रेकर पर दर्ज बच्चों का वजन का सत्यापन करके चहक किट के माद्यम से बच्चों को न पुड भारत और बालवाटिका इनकी जानकारी प्रदान करना सुनिश्चित करें साथी सम्मंदित एरपी को नर्देश है कि विद्याले के निरिच्चड के साथ साथ आगनबारी केंद्र का भी निरिच्चड करें और केंद्र के खुलने बच्चों की उपस्तिती सुनिश तो एक एक कड़ा नर्देश आया है जो कि आप देख रहे हैं निपुड भारत के लच्च प्राद करने को लेकर बालवाटिका की सिच्चा को लेकर बतया जा रहा कि आगनबारी बेहनों को वहाँ पर उनको बच्चों को पढ़ाने में पढ़ने लिखने और संख्या ग्या की थोड़ी कमी है कि इन बहनों से गैर विभागी कार भी खूब कराया जाते हैं जिनके चलते बहने अपने केंद्रों पर बच्चों पर फोकस नहीं कर पाती अब एक ही कार करता उस समय पर बियलों के कार करें या फिर जो है कई तरह से चुनाओ ड्यूटियां करें या अन गैर विभागी कारियों को करें स्वास्तिवाग के बहुत से कार और भी तमाम कोई भी जागरूपता कार करम कहीं भी कुछ भी कुछ भी आये सब कार करता के मत्थे मर दिया जाता है यहां तक कि आधार कार्ड बनाने की जिम्मेदारी भी कई जगे बहनों के उपर सौपी और सौपने की तैयारियां भी चल नहीं अब ऐसे में आप बताओ कि कैसे फिर आकिर बहने अपने सेंटर पर आने वाले तीन से छे वर्स के बच्चों को नेपुड भारत के तहट सिप्छा दे पाएंगी या बालवाटका के तहट कुछ अच्छा करा पाएंगी तो यहाँ प पा रहे हैं जिसके चलते भी ICDS की जो मुख्य सेवाएं हैं वो प्रभावित हो रही हैं कोर्ट के कहने के बावजूद भी आदेसों की अवहिलना हो रही है तो ऐसे में पहले विभागी जिले के जो अधिकारी हैं या जिले के जो जिम्मेदार अधिकारी हैं उनको संग्या और उन आदेसों का भी पालन करवाना चाहिए जिसके चलते ICDS की मुख्य सेवाएं वो प्रभावित नहीं होंगी और अच्छे तरीके से फिर गुडवत्ता भी निकल के आएगी कामनी बहन है कानपुर देहास से और इन्हों ने अपने यहां से एक लेटर भेजा है 28 तारी को DPO राके सियादो जी है उन्होंने दरसल अपने यहां जारी किया है और ये CDPO लोगों को और सुपरवाइजर लोगों को भेजा गया बोला गया है मुख्य विकास अधिकारी महोदे कानपुर देहात के द्वारा प्रदान नर्देसों के करम में आपको नर्देसित किया ज समस्त बाल विकास पर्योजना में चैनित 11 आंगनबाडी केंद्रों की आंगनबाडी कार करती एवं एक बाल विकास पर्योजना अधिकारी प्रभारी इनकी बैठक मुख्य विकास अधिकारी महोदे कानपुर देहात की अध्यचिता में एक सितंबर दिन सुक्रवार को समय प्रातह ग्यारा बजे विकास भवन सभागार में आहूत की गई है अतह आपको नुर्देश किया जाता है कि चैनित ग्यारा आंगनबाडी केंद्रों की आंगनबाडी कारकरतियों के सहीत लर्निंग लेब की अधतन सुचनाओं के साथ आयोजित बैठक में ससमय प्रतिभाग करना सुनशित करें कानपुर्दिहास से एक मामला ऐसा भी सामने आया वहीं दोस्तों आप देख रहे हैं आज के इस वीडियो को हम यहीं रखेंगे और अगले वीडियो में दोपहर को आपको बहुती जल्द फिर मिलेंगे